C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तु थे विशेश उपलगधियों को प्राप्त करने वाली महिलाओं के जीवन पर आधारित शिंखला छूलू मैं आकाश C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तु थे कारिक्रम जंगल इंसाइक्लोपीडिया तुल्सी गोडा नंगे पाउं धोती नुमा पारंपरी कपडे आधिवासी गेहने पहनी तुल्सी गोडा, a 72-year-old tribal woman from Karnataka जंगलों की इंसाइक्लोपीडिया कही जाने वाली तुल्सी गोडा गोदेश के चौथे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पदमश्री से नवाजा क्या है ये आकाश्वाणी है प्रस्तुत हैं आज के मुख्य समाचार आज राष्टपती भवन के एक भव समारोह में श्रीमती तुल्सी गोडा जी को महमहिम राष्टपती श्री रामनात कोविंद द्वारा सन 2020 के पदमश्री पुरसकार से सम्मानित किया गया श्रीमती तुल्सी गोडा समाच सेवा परियावरन यह सम्मान परियावरन सरनक्षण में उनके द्वारा दिये गए और लेखनी योगदान के लिए दिया गया है देज भर में प्रसनता की लहें आज नवंबर 2020 को भारत सरकार ने श्रीमती तुल्सी गोडा जी को पदमश्री पुरसकार से सम्मानित किया जो भारत के नागरिकों को दिया जाने वाला चौथा सर्वोच्य पुरसकार है राश्रुपती भवन के रेट कार्पिट पर नंगे पाउं चलते हुए श्रीमती तुल्सी गोडा पदमश्री सम्मान लेने जब महा महिम राश्रुपती के पास पहुँची तो सादगी और विनम्रता की प्रतिमूर्ती इस आधिवासी महिला को देख कर सभागार देर तक तालियों की गड़गड़ा हट से गूँचता रहा उत्तरी करनाटक का क्षेत्र परवतों और सघन जंगलों से गिरा हुआ है यहां की प्राकृतिक सुंदर्ता देखते ही बनती है पहाडों से उचलती कूदती नदियां जब घाटियों और समतल मैदानों से कल-कल करती हुई गुजरती है तो एक अनोखा नजारा पेश करती है इस सुरम में वातवरण को और भी संगीत मैं बना देता है पक्षियों का कल रव इस क्षेत्र में अनेक जनजातियां रहती हैं उनके जनजातिय संगीत और नृत्ते तो मानों संपूर्ण सौंधर्रे में चारचान लगा देते हैं ये जनजातियां मुख्य रूप से खेती बाड़ी और पशुपालन पर निर्भर हैं यहां के आदिवासी विशेश रूप से नरसरियों में बाखबानी करके औशधिये पौधों को उगाने का कारे करते हैं सम्रिध आदिवासी संस्कृती और प्रचुर प्राकृतिक सौंधर्य के बीच तुलसी गोड़ा का जन्म 1944 में होनाली गाउं के हलक्की आदिवासी परिवार में हुआ था पिटा के मृत्यू के बाद उन्होंने बहुत ही छोटी उम्र से नरसरी में काम करना शुरू किया निर्धनता के कारण कभी वो स्कूल नहीं जा पाई बड़ी हो जाने पर तुलसी ने अपनी मा और बहनों के साथ गाउं की ही एक सरकारी नरसरी में दैनिक वेतन भूगी के रूप में काम करना शुरू किया पौधों से उनका बहुत लगाव था तुलसी की कारे निष्ठा और लगन को देखते हुए उन्हें पौधों की देखरे का विशेश काम सौपा गया एक बार की बात है उनके गाउं की नरसरी में वन विभाग द्वारा कुछ पौधे लाए गए वो औशदिये पौधे थे और बहुत महंगे भी वन विभाग की यूजना थी बड़े पैमाने पर इन उशदिये पौधों की खेती करने की पौधे रोब दिये गए लेकिन एक दो दिनों के बाद वो मुर्जाने लगे किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें तो तुलसी की कारे निष्ठा और लगन को देखते हुए उन्हें उन पौधों की देख रेक का विशेश काम सौपा गया कुछी दिनों में उन पौधों में जान सी आ गई और वो खूब हरे भरे होकर पनपने लगे इस घटना से तुलसी का नाम स्थानिय वन विभाग में फैल गया और सब ने उनकी भूरी भूरी प्रशन साकी इस घटना को याद करते हुए वो बताती है उन दिनों में करीब 20 वर्ष की थी पौधों के बारे में मेरा अनुभव बहुत नहीं था मुझे उस नर्सरी में बुलाया गया था वहाँ जाकर मैंने देखा कि सब कुछ ठीक था रोज उन्हें पानी दो बार दिया जाता था और खात की भी कोई कमी नहीं थी अच्छा, अक्सर मैंने देखा था कि कई बार ज्यादा पानी देने से कुछ पाधे मर जाते हैं तो मैंने सोचा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इन पाधों को जरूरत से बहुत ज्यादा पानी मिल रहा है क्योंना पानी की मात्रा कम करके देखा जाए जब ऐसा किया तो दो दिनों में पाधों में कुछ अच्छे बदलावाए ये तो आपने बहुत अच्छे बात बताई तुलसी जी जी, पाधों के बारे में ये जानना बहुत जरूरी है कि उन्हें कितना पानी दिया जाए और कितना नहीं दिया जाए तुलसी जी ये तो हुई पानी की बात क्या आपने उन पौधों के बारे में कुछ और भी अनुभव किया था मैंने एक और बात पर गौर किया था कि कुछ पौधे ऐसे होते हैं कि यदि उन्हें साथ साथ रखा जाए तो वो बहुत अच्छी तरह से बढ़ते हैं अरे वाह ये तो बहुत ही सच मुझ गौर करने वाली बात है हाँ और अगर अलग-अलग रखा जाए तो वो उस तरह से नहीं बढ़बाते कुछ पौधे तो अकेले लगाये जाने से बढ़ते ही नहीं है और फिर दीरे धीरे कमजोर होकर सूख जाते हैं अच्छा मुझे लगा कि क्यों ना इन्हें एक दूसरे के आसपास रोब कर देखा जाए फिर हमने ऐसा ही किया तो पाया कि आश्चर जनक रूप से ये पौधे बढ़ने लगे थे अरे ये तो बड़ी ही अद्भुत बात बताई आपने तुलसी जी हाँ लेकिन इसके कारण क्या क्या हो सकते हैं देखो पहली बात तो ये कि पौधो में भी जीवन होता है बिलकल होता है और मुझे लगता है कि वे भी दुख सुख अकेला पन का अनुभव कर सकते हैं इसलिए यदि उन्हें उचित दूरी पर आसपास रखा जाए तो वे बहतर ढंक से पढ़ते हैं ये तो बड़ी ही दल्चस बात है दुलसी जी और उचित दूरी पर आसपास लगाए जाने से वे एक दूसरे के साथ नमी और पोशन को साजा कर सकते हैं दुलसी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद कोई विशेश संदेश देना चाहेंगे? मेरा कहना है कि देश को बचाने के लिए वन को बचाना होगा वन बचाओ, देश बचाओ उन्होंने पेड़ पौधूं और जंगल को अपनी जिंदगी में पूरी तरह से शामिल कर लिया था उनके अंतर पेड़ पौधों की सेवा करने का जज़बा आ गया था एक बार उन्होंने कहा था मुझे नहीं मालू कि जंगल के बारे में मैंने इतना ग्यान कैसे इकत्रित किया लेकिन धीरे धीरे मुझे ऐसा लगने लगा जैसे मैं पौधों से जंगल से बातें कर सकते हूं मैं जंगल की भाषा बोल सकते हूं कहते हैं कि वो जहां भी जाती थी वहां के सभी पेड़ पौधों के बारे में भली भाती बता सकती थी वो विस्तार से चर्चा कर सकती थी कि किस पौधे को कितना पानी देना है उन्हें खाद किस मात्रा में देना है और बीजों का संग्रह वबहंडारण किस तरह से करना चाहिए? श्रीमती तुलसी गौडा जी को जंगल और उसके पौधों के बारे में उनके ज्यान के कारण परियावरण विदो द्वारा जंगल के विश्व कोश और उनकी जनजाती द्वारा व्रिक्ष देवी और जंगल अम्मा के रूप में जाना जाता है वो जंगल में हर प्रजाती के पेड़ की मा या मात्री व्रिक्ष की पहचान करने की अपनी क्षमता के लिए जानी जाती हैं चाहे वो कहीं भी हो किसी भी पेड़ का मात्र एक सूखा पत्ता भी उठा कर वो बता सकती हैं कि इसकी माता पेड़ कहां है आये जानते हैं कि मात्री व्रिक्ष या माता पेड किसे कहते हैं नाम से ही विरित होता है कि एक बच्चे को पालने में माता की जो भूमिका होती है वही भूमिका इन पेड़ों की भी होती है तो आये सुनें कैसे तुलसी जी, अक्सर माता पेड़ों या मातर व्रिक्षों के बारे में बात की जाती है तो आपसे ये जाना चाहते हैं कि माता पेड़ों या मातर व्रिक्षों को आखिर पहचानते कैसे हैं बड़ा अच्छा सवाल है मातरी व्रिक्ष अपने आकारों से पहचाने चाते हैं ये जंगल के सबसे पुराने, बड़े, लंबे और घने पेर होते हैं और हाँ, पुराने होने की वज़ा से इनकी जड़ें बहुत गहरी और दूर दूर तक फैली होती है इनकी जड़ों से आसपास के बहुत से छोटे और समान व्रिक्ष भूमी के अंदर जड़ों से जुड़े होते हैं और मातरी व्रिक्ष से भोजन लेते हैं अच्छा, ये तो बड़ी दिल्चस्प बात बताई आपने अच्छा मैंने तो ये भी सुना है कि मात्री वरिक्ष मिट्टी को पकड़ कर रखते हैं इसके बारे मैं आपका क्या कहना है बिल्कुल सही सुना है आपने मात्री वरिक्ष गूंद की तरह मिट्टी को पकड़ कर रखते हैं और आंधी तूफान के समय दूसरे पेड़ों को गिरने या उखरने से बचाते हैं अरे वाँ, ये तो बहुत ही दिल्चस बात बताई आपने इतना ही नहीं, यदि कई मात्री व्रिक्ष आसपास हूं तो छोटे पेड़ों के लिए आसपास की नमी को बनाए रखकर प्राकृतिक ग्रीन हाउस बनाते हैं वे छोटे और युवा पेड़ों को नाइट्रोजन और कार्बन प्रदान करके उन्हें पालते हैं, समझे? जी, ये तो बहुत ही अच्छी जानकारियां आपने दी हैं, और अच्छे इसके अलावा भी कुछ और बताईए ना मात्री व्रिक्षों के बारे में? हाँ, बिल्कुल, देखे, जड़ें गहरी होने के कारण ये अपनी जड़ों द्वारा आसानी से भूमिगजल और फॉस्फोरस जैसे मिट्टी के पोशक तत्वों को खीच लेते हैं और उन पेड़ों को देते हैं जिनकी जड़ें अभी बहुत गहरी नहीं है, ठीक है ना? तुलसी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतनी दिल्चस्प और उप्योगी जानकारियां दी हैं आज, एक बार फिर से बहुत धन्यवाद, आपका भी बहुत धन्यवाद. तुलसी गौड़ाजी को तीन सो औशधिय पौधे और एक लाग से भी अधिक पेड़ लगाने का गौड़व प्राप्त है, कहते हैं कि उनके द्वारा लगाया गया एक भी पेड़ सूखा नहीं है, उनके द्वारा लगाये गए औशधिय पौधों के इस्तिमाल से उस जन जातियों का बड़ा कल्यान हुआ है। बीजों का संग्रह लेकर पैदल चलती हुई दिखाई देती हैं। किसी ने कहा है, महानितम चीजें हमेशा अतिसाधारण होती हैं, यानि, ग्रेटिस थेंग्स आर ओल्वेस सिंप्लेस्ट। तुलसी गौड़ा जी, आपका हार देख अभीनंदन। अभी आप सुन रहे थे कारिक्रम जंगल इंसाइक्लोपीडिया तुलसी गौड़ा। प्रियशोता, यदि आप हमारे कारिक्रमों पर अपनी प्रतीक्रियाएं देना चाहते हैं, तो हमारे IVRS नंबर पर हमसे संपर कर सकते हैं। हमारा IVRS नंबर है 88-00-44-00-55-9 साथ ही, आप इमेल पर भी हमसे संपर कर सकते हैं। हमारे इमेल का पता है audio at ciet.nic.in यह कारिक्रम CIET-NCERT नई दिल्ली भारत द्वारा प्रस्तूत किया गया। कार्छा प्रस्तूत किया रा़ कर सकते हैं। झाल झाल